नमस्कार आज मैं आपको महिलाओं के यूट्रेस में जो गांठ या रसोली हो जाती हैं उसकी समश्या का आईरवेडिक उप्चार बताऊंगी है आपको सुनकर हरानी होगी कि ये उप्चार मातर एक रुपे का खर्च भी नहीं होता और इस उप्चार से वे महिलाओं भी बिल्कुल ठीक हो जाती हैं जिनको ओपरेशन तक की नोबत आ चुकी है पहले मैं आपको इसकी पहचान बता देती हूँ कि आपके गरबाशे में गांठ रसोली है भी या नहीं इसकी पहचान ये होती है हमारी कमर की निचली तरफ भी होती है इसके निचे पेडू भारी पन महसूस करता है दूसरी बात ये होती है कि जो हमारा माशिक चकर है अठाइस दिन से गट कर पसीश दिन का हो जाता है बीच दिन का हो जाता है पंदरे दिन का हो जाता है दस दिन का रह जाता है और दो माशिक चकरों के बीच में ल महिला बड़ी अनिमिक हो जाती है, महिला में खोन की कमी हो जाती है, और भी इसकी कई पैचान है, जैसे महिला को खासी आगी, तब भी पिशाब निकल सकता है, जोर से हसे, तब भी ये समश्या आ सकती है, छेक आगी, तब भी ये समश्या हो सकती है, तो इन सारे लक्षनों को जानते हुए अगर आप चाहे तो आप अपना अल्ट्रासंट करवा सकते हैं तो फिर इससे आपको ये पता चल जाएगा ये समिश्या हमें है भी या नहीं अगर है तो कितनी है पहले मैं आपको वो तरीका बता देती हूं जिसे हम पीडियों से परियोग करते आ रहे हैं और जिसमें मतर एक रुपे का खर्च होता है तो वो चीज क्या है आप सुनकर हरान होंगे वो है चूना सुद चूना जो आपने सुना होगा 70 बीमारियों तो दूर करता है उन्मेंसे एक बीमारी ये भी है जिसका हम पहले से ही परियोग करते आई है तो अब मैं इसका आपको तरीका बता देती हूँ, यह चुना कैसे खाना है महिला को, एक मुओं के दाने के बराबर, जैसे हम खाना खाते हैं, खाना काने के साथ यह तो गर्म पानी से, यह तो मठ्थे में, और यह तो दही में, खाने के साथ ही हम इसका परियोग कर सकते हैं, तो इसके साथ दूसरी ज जो ब्लीडिंगा दिखाती है उसको भी साथ रोकने के लिए हम क्या देते हैं? धनिया धनिया देते हैं और उसके साथ आवला, दो चमच धनिया पाउडर और एक चमच आवला पाउडर सुबह है डेड़ गिलास पानी में डाल कर धिमयाज से पकाओ, जब पकते पकते एक कप सीश रह जाए नीचे उदार कर चान लो और उस पानी को खाली पीट पीलो और एक घंटे बाद खाना खाओ ऐसे ही शाम को खाना खाने से एक घंटा पहले ये धनिया और आवला का पानी पीना है और ये चुना खाना मातर, इससे ही आपकी गांट रसोली बिलकुल खतम हो जाएगी और आपको जो रक्त परदर हो रहा है ये भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा बिलकुल ठीक हो जाएगा, मैंने बहुत औरतों का इसी से इलाज किया है दूसरी बात है इसमें जैसे महीला कमजोर बहुत हो जाती है, जैसे रक्त परदर है खोन बहुत ज़्याद आता है तो अनिमिक हो जाती है, लाल रक्त कनिकाएं कमजोर हो जाती है तो इसका एक उपाए हम और बता देते थे गाउं के हिसाब से जैसे गाव में चकुणदर होती थी चकुणदर में आहिरन बहुत होता था तो उसका रस निकाल लो और उसमें रस में यह चुना मिला कर उसको पीले तो महिला में खोन भी पूरा हो जाता था रसूली भी खत्म हो जाती थी और बिल्कुल ठीक हो जाती थी अब भी मैं यहीं प्रियों करती हूं दो को सम्पूरन इलाज होता है कोई भी इसको प्रियों करके देखियो और लाभण उठाईये अब मैं आपको दूसरा उपचार बताऊंगी, जो आईरवेदी गरंतों में वरनित है, वो थोड़ा महंगा पड़ेगा, लेकिन मैंने उसका भी परियोग करके देखा है, उसके भी 100% रिजल्ट है, लेकिन वो थोड़ा महंगा पड़ेगा, अब मैं आपको वो भी बता देत हो, वो क्या है, वो भसमे, बसमे क्या होती है, जैसे आशुकारी बोलते हैं इनको, हमारे आईरवेदी गरंतों, आशुकारी ओस्द्या बोलते हैं, जो शिघर कारिय करने वाली होती है, उनको आशुकारी ओस्द्या बोलते हैं, अब मैं आपको उन ओस्द्यों के नाम, खा दूसरी चीज, मुकता पिष्टी 4 ग्राम, तीसरी चीज, कहरवा पिष्टी 5 ग्राम चोथी चीज, परवाल पिष्टी 10 ग्राम, और पांच मी चीज है अम्रतासत 10 ग्राम तो ये पांच चीजे आपके पास है, ये पांच भसमे हैं, इनको इकठा कर लें, सबको एक जगह मिला लें, एक जगह मिला करके इनकी साथ पुडिया बना लें, तो इनमें से एक पुडिया सुबह खाली पेट है, और एक पुडिया शाम को खाना खाने से एक घंटा पहलें, या तो शाहद से, या तो मक्षन से ले सकते हैं, इन बस्मों के साथ हैं, आपको कुछ गोलिया भी लेनी है, उनके नाम है वर्धीबादि कावटी, काचनार गोगल है, इनकी मातरा यह है कि दो गोली सुबह, दो गोली शाम को, दो नुए से दो दो, तो चार गोली सुबह कोई खाना खाने के आदा गंटे बाद लेनी है आपको, इनके परियोग से आप बिल्कुल सवस्त हो जाएंगे, और इस साथ दिन के बाद अगर आपको जरूर पड़ती है, तो फिर परियोग इसका कर सकते हैं, आप अल्टरा साउंड करवाने के बाद, वरना साथ दिन के अं